खबर सिरोंज से, सिरोंज में नहीं थम रहा चोरियों का सिलसला फिर बनाया सोने घर को निशाना 2 लाक नगदी और सोने चांदी के जेवराथ पर हाँच साफ सिरोंच थाने में चोरों की बल्ले बल्ले सिरोंच नगर की वाटरमांग 15 कीडी मुहले निवासी नफीसा भी ने बताया वो अपनी बेटी के घर गए हुए थे और घर के में गेट पर ताला लगा था सूने घर का फायदा उठाते हुए चोरों ने में गेट का ताला तोड़ कर घर के अंदर कुसे कमडे में रखा सामान सूना चांदी के जीवर और दो लाग रुपे नगदी ले उड़े दोपहर बारा बज़े आकर जब नावाब ने घर पर आकर देखा तो सूचना दी गई कि आपके घर का गेट खुला हुआ है उपर नीचे का सूचना मिलते ही घर आकर इस्तिती देगी तो पूरा सामान बिखरा हुआ पड़ा था हमने दिखा कि चोरों ने हाथ साफ कर दिया तब जाकर हमने थाने में शिकायती आवेदन दिया जिसमें आग्यात वेक्तियों के खिलाव उक्तिसामान खिलाव जिसकी शिकायत सरौच थाने में की गई आज दिनांक 27 ओफ जैनवरी को प्रार्थिया अदनफीसा भी ने निवासी किडी महला से रोजने थाने पर आकर रिपोर्ट लिखाई किसके घर में कल रात कुछ तकरीबन शाड़े बार वजे के असपास इसके घर पर चोरी हो गई है और चोरी में इसके सोने के जुंकी पाइल हार चांदी के पाइजेब नगदी तकरीबन दो लाक रुपे इसके घर से चोरी चले गए हैं जिस पर ठाना सिरोंच में आपरात काइम करके आग्यात चोरों की थलास पता रसी जारी है खबर भारत वर्ष के लिए सुरॉंच विदिशा से रवी विश्व कर्मा के रिपोर्ट अपने शहर अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और हाँ पैल आइकन दबाना न भूले क्योंकि खबर हमारी पैसला चनतंत्र का